नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। Bihar में नहीं हो सकेगा अब रेमडेसिविर दवा की कालाबाजारी। अगले 48 घंटे तक हल्की से मध्यम बारिश होने से गर्मी से रहेगी राहत। Bihar में black fungus बीमारी को महामारी घोषित करने की चल रही है तैयारी। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने की क्षतिग्रस्त हुए फतुहा पुल की चर्चा। पंचायत चुनाव को लेकर तेजस्वी यादव की इस मांग से गरमाई सियासत। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। Bihar में नहीं हो सकेगी अब रेमडेसिविर दवा की कालाबाजारी। सूबे Bihar में रेमडेसिविर दवा की कालाबाजारी अब नहीं हो सकेगी, क्योंकि सरकार ने इसके लिए एक बेहतरीन प्लान तैयार किया है। इसके तहत इसकी कालाबाजारी पर नजर रखने के लिए एक नया सॉफ्टवेयर तैयार किया गया है, जिसका नाम है डिस्ट्रीब्यूशन एंड मॉनिटरिंग सिस्टम, जो कि राज्य स्तर पर नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के द्वारा तैयार किया गया है। लेकिन जल्द ही इससे सरकार नियंत्रित दूसरी सभी जरूरी दवा और इंजेक्शनों पर भी नजर रखी जा सकेगी। इसके तहत अस्पतालों में अब जिसके नाम से दवा इशू होगी उसी को दवा दी जाएगी, अन्य लोग तक दवा नहीं पहुंच सकती है। पूरी प्रक्रिया को पारदर्शी बनाने के लिए नए सॉफ्टवेयर में उस मरीज का पूरा ब्यौरा भी अस्पताल को भरना होगा जिसे इंजेक्शन दिया जाना है, और यह भी बताना होगा कि उसे कितनी डोज लगानी है। जैसे ही उस मरीज के नाम से इंजेक्शन आवंटित होगा, तत्काल उनके मोबाइल पर मैसेज पहुंच जाएगा। उसमें इंजेक्शन के आवंटन से लेकर उसकी कीमत भी लिखी होगी, ताकि कोई ज्यादा पैसे वसूल ना सके। अगले 48 घंटे तक हल्की से मध्यम बारिश होने से गर्मी से रहेगी राहत। राज्य में वैशाख महीने में मई के दौरान जहां पारा 40 डिग्री से ऊपर रहा करता था, वहां तापमान सामान्यता से 5 से 8 डिग्री कम दर्ज किया गया है। दरअसल इस बार चक्रवाती कारणों से Bihar में प्री मानसून में ही काफी बारिश हुई, जिस कारण मौसम सुहावना बना हुआ है। वहीं मौसम विभाग की माने तो अगले 48 घंटे में इसी तरह का मौसम बने रहने के आसार हैं। इस दौरान नमी युक्त पुरवैया 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बहेंगी। वहीं कई हिस्सों में हल्की से बीच की बारिश होने की संभावना है। वहीं गुरुवार की रात ताउते तूफान के असर से कैमूर, रोहतास, सिवान व मोतिहारी के कई हिस्सों में अच्छी बारिश हुई। मौसम विभाग की माने तो इस बार मई में हुई बारिश ने अब तक के सारे रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। Bihar में black fungus बीमारी को महामारी घोषित करने की चल रही है तैयारी। देश भर में कोरोना के बाद अब black fungus पांव पसारा है और कई राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों से इसके काफी मामले सामने आ रहे हैं। इस क्रम में केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को पत्र लिखकर black fungus को महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे के तहत अधिसूचित बीमारी मानने की बात कही है, जिसके बाद छह राज्यों ने इसे महामारी घोषित कर भी दिया है। वहीं अब Bihar स्वास्थ्य विभाग की तरफ से भी इस संक्रमण को महामारी घोषित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके तहत अगले कुछ दिनों में अंतिम फैसला लिया जा सकता है। विभाग के मुताबिक महामारी घोषित होने के बाद सरकार को black fungus के हर मामले, मौतों और दवा का हिसाब रखना होगा और कोरोना महामारी की तरह ही अस्पतालों को मरीजों का डाटा सरकार को भेजना होगा और ऐसा नहीं करने वाले अस्पतालों पर महामारी एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि पटना के एम्स व आईजीआईएमएस में 50 से ज्यादा मामले black fungus में आ चुके हैं। वहीं देश में 10 से अधिक राज्य में इसके केस आने के बाद छह राज्यों ने राजस्थान, हरियाणा, तेलंगाना, तमिलनाडु, गुजरात और पंजाब ने इसे महामारी घोषित कर दिया है।
ग्रामीण इलाकों में बनाए जाएंगे 70 फीसदी वैक्सीनेशन सेंटर। Bihar में कोरोना महामारी की तीसरी लहर के नियंत्रण को लेकर एक ओर जहां संसाधन जुटाने की पहल की जा रही है, वहीं दूसरी तरफ टीकाकरण केंद्रों के विस्तार का निर्णय लिया गया है। वहीं अब स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के अनुसार राज्य के ग्रामीण इलाकों में कोरोना टीकाकरण की सुविधा पहुंचाने के लिए सत्तर फीसदी टीकाकरण केंद्र बनाने के निर्देश दिए गए हैं। इसके तहत कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए यह फैसला लिया गया है, जिससे ग्रामीण इलाकों में रहने वाली बड़ी आबादी को वैक्सीनेशन के जरिए सुरक्षित किया जा सकेगा। साथ ही 30 फीसदी टीकाकरण केंद्र शहरी इलाकों में बनाए जाएंगे, जहां टीकाकरण कार्य अभी की तरह ही जारी रहेगा। सूत्रों के मुताबिक ग्रामीण इलाकों में बनने वाले टीकाकरण केंद्रों में 45 से अधिक उम्र के व्यक्तियों के लिए केंद्र पर ही रजिस्ट्रेशन की सुविधा दी जाएगी और वे अपने आधार कार्ड के माध्यम से निबंधन करा सकेंगे। इसके तत्काल बाद उन्हें वहीं टीका दे दिया जाएगा। वहीं 18 से 44 साल के व्यक्तियों के लिए ऑनलाइन निबंधन की व्यवस्था लागू रहेगी। राज्य में जमीन सर्वे में हो सकती है देरी। कोरोना महामारी और लॉकडाउन ने Bihar सरकार की महत्वाकांक्षी भूमि सर्वेक्षण योजना पर पानी फेर दिया है। हालांकि स्थिति सामान्य होने पर जमीन सर्वे से जुड़े कामकाज शुरू हो जाएंगे, लेकिन भूमि सर्वेक्षण के लिहाज से पूरा साल बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि अगले महीने से मानसून और बारिश के कारण एक बड़ा इलाका पानी में डूब जाएगा, जिसके कारण पानी और खेतों में लगी फसलों की वजह से कम से कम नवंबर तक जमीन की मापी संभव नहीं हो पाएगी। बताते चले कि कोरोना संक्रमण के दूसरे दौर से ठीक पहले भूमि सर्वेक्षण का काम तेजी से हो रहा था और पहले चरण के 20 जिलों में कागजी प्रक्रिया लगभग पूरी ही हो गई थी। वहीं दूसरी लहर शुरू होने के कारण कई जिलों के किसानों ने जिला बंदोबस्त पदाधिकारी और सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी को पत्र लिखकर सर्वे का काम रोकने की बात कही, जिसके बाद अप्रैल के मध्य से ही अब तक सर्वे का काम लगभग रुका हुआ है। पथ निर्माण मंत्री ने जलजमाव से निदान दिलाने का दिया भरोसा। Bihar सरकार में पथ निर्माण विभाग का जिम्मा संभाल रहे मंत्री नितिन नवीन ने बीते दिन गुरुवार को मानसून के आने से पहले अपने बांकीपुर विधानसभा क्षेत्र में जल निकासी के लिए किए जा रहे कामों का मुआयना किया। इस दौरान विधानसभा क्षेत्र के विभिन्न मोहल्लों में चल रहे नाला सफाई और नाला निर्माण कामों का स्थल निरीक्षण कर उन्होंने अधिकारियों को जरूरी निर्देश दिए। उन्होंने इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन गेट के पास नाला को मुख्य नाला में जोड़ने का निर्देश दिया। वहीं जल्द से जल्द ही इंडियन ऑयल के अधिकारियों के साथ बैठक कर नाला जोड़ने के लिए वार्ता करने की बात भी कही, जिससे कि आसपास के मोहल्ले में जल जमाव की समस्या का निदान हो जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने निर्देश दिया है कि चल रहे निर्माण काम में तेजी लाई जाए और बारिश के मौसम से पहले ही बचे हुए काम को पूरा कर लिया जाए, जिससे जल जमाव की समस्या ना हो। वहीं नाला के निर्माण काम में गुणवत्ता से किसी भी परिस्थिति में समझौता नहीं करने की भी बात कही है। वहीं अधिकारियों पर सख्ती दिखाने की बात कही है। आज Bihari Birthday Special में हम बात करेंगे Prabhat Ranjan सरकार के बारे में। आज ही के दिन 21 मई को साल 1921 में मुंगेर के जमालपुर में Prabhat Ranjan सरकार का जन्म हुआ था। Bihar का यह सूरमा एक आध्यात्मिक गुरु, आधुनिक लेखक, भारतीय दार्शनिक, सामाजिक विचारक, योगी, लेखक, पंथ नेता, कवि, संगीतकार और भाषाविद के तौर पर जाने जाते हैं। सरकार को उनके आध्यात्मिक नाम श्री श्री आनंद मूर्ति के भी नाम से जाना जाता है। उनके शिष्य उन्हें बाबा भी कहते हैं। 1955 में उन्होंने एक आध्यात्मिक और सामाजिक संगठन आनंद मार्ग की स्थापना की थी, जो ध्यान और योग में शिक्षा प्रदान करता है। भारत के सातवें राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने सरकार के बारे में कहा है कि Prabhat Ranjan सरकार भारत के महान आधुनिक दार्शनिकों में से एक थे।
Ayushman card की मदद से प्राइवेट अस्पतालों में मुफ्त में करा सकते हैं कोरोना का इलाज। Bihar में प्राइवेट अस्पताल में भी कोविड 19 से संक्रमित मरीजों का उपचार मुफ्त में कराया जा सकता है, मगर मरीज के पास आयुष्मान भारत योजना का हेल्थ कार्ड होना चाहिए। इस संबंध में स्वास्थ्य विभाग के अपर सचिव कौशल किशोर ने बताया कि Ayushmana card पर कोरोना के इलाज के खर्च की दर को निर्धारित किया जा चुका है। हालांकि हम आपको यह भी बता दें कि अब तक एक भी कोरोना मरीज का इलाज Bihar में आयुष्मान भारत योजना के तहत नहीं हुआ है और इस बात को विभाग ने भी स्वीकारा है। लेकिन अब अगर आपके साथ भी निजी अस्पताल आयुष्मान भारत योजना के कार्ड पर इलाज करने से मना करता है तो इसकी शिकायत तुरंत ईओयू, स्थानीय जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग से आप कर सकते हैं। इसके तहत राज्य में साधारण बेड के लिए 1800, ऑक्सीजन युक्त के लिए 2700, आईसीयू के लिए 3600 और वेंटिलेटर युक्त के लिए 4500 रुपये का पैकेज दिया गया था। इसके अलावा यदि रोगी कोरोना के साथ हृदय, निमोनिया या फिर किडनी रोग से भी पीड़ित है तो उसके पैकेज के तहत साथ में भुगतान किया जाता है। Katihar में बाढ़ पूर्व तैयारियों को लेकर प्रशासनिक हलचल हुई तेज। Bihar में बाढ़ का कहर हर वर्ष देखने को मिलता है और इसके लिए बाढ़ प्रभावित इलाकों में प्रशासनिक हलचलें तेज है। इसके तहत बाढ़ के रेड जोन कहे जाने वाले Katihar जिले में भी प्रशासन ने अभी से तैयारी शुरू कर दी है। इसके तहत डिप्टी सीएम और Katihar विधायक तारकिशोर प्रसाद ने अधिकारियों के साथ तैयारियों को लेकर समीक्षा बैठक की, जिसमें न सिर्फ उन्होंने बाढ़ ग्रसित इलाके में रहने वाले लोगों को दूसरी जगह भेजने को लेकर जगह की तैयारियों को लेकर जानकारी ली। इसके अलावा अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश भी दिए। साथ ही उन्होंने कहा कि सिंचाई विभाग और जल संसाधन विभाग को निर्देश दिया गया है कि वह प्रभावित इलाके में लोगों को किसी प्रकार से किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो, उसके लिए सभी जरूरी कदम तत्काल प्रभाव से अभी से ही करना शुरू कर दे। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने की क्षतिग्रस्त हुए फतुहा पुल की चर्चा। बीते दिन फतुहा से पटना को जोड़ने वाला ब्रिटिश जमाने का एक वन वे पुल दो हिस्सों में बट गया था, जिसकी जानकारी मिलने के बाद पटना साहिब से सांसद व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने Bihar सरकार के पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन से टेलीफोनिक वार्ता की और स्थिति का जायजा लिया। इस बाबत रविशंकर प्रसाद ने पुल के फिर से निर्माण पर चर्चा की। वहीं मंत्री नितिन नवीन ने भी कहा कि Bihar सरकार इसके लिए तत्परता से जुड़ा है और लोगों को किसी भी प्रकार की असुविधा न हो, इसके लिए फिलहाल अस्थायी व्यवस्था कराई जाएगी और साथ ही पुल को पुनः चालू कराने के लिए मरम्मती की जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि एक अन्य पुल पहले से बना हुआ है जिससे सारे वाहनों का आवागमन होता है। आपको बताते चले कि बीते दिन फतुहा थाना क्षेत्र के गोविंदपुर सम्मासपुर में जर्जर वनवे पुल पर ओवरलोडेड ट्रक के चढ़ने से पुल धंस कर दो हिस्सों में बट गया था और ट्रक के पुल के नीचे गिरने से चालक सहित खलासी घायल हो गए थे। Paras Hospital पर लगे आरोपों की तेज हुई पुलिस जांच। पटना के Paras Hospital में कोरोना का इलाज कराने आई एक महिला के साथ आईसीयू में रेप के बाद मौत के आरोपों की पुलिसिया जांच तेज कर दी गई है। इस क्रम में मामले की जांच कर रही पटना की शास्त्री नगर थाना पुलिस ने बीते दिन गुरुवार को अस्पताल पहुंचकर गहन जांच पड़ताल की। साथ ही पीड़िता के इलाज में गड़बड़ी हुई या नहीं, इसकी जांच मेडिकल टीम को करने का आदेश डीएम ने दिया है। इस क्रम में अस्पताल के आईसीयू के बाहर लगे सीसीटीवी फुटेज को भी जब्त कर खंगाला जा रहा है। वहीं अस्पताल प्रबंधन का कहना है कि घटना के दिन आईसीयू में दस कर्मचारी तैनात थे। अब जांच टीम की रिपोर्ट के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। गौरतलब है कि महिला की बेटी ने आरोप लगाया है कि उसकी मां को पारस अस्पताल संचालकों ने अपना गुनाह छिपाने के लिए मार डाला है। वहीं गुरुवार को ट्विटर पर भी काफी देर तक Shut down Paras hospital top पर ट्रेंड करता रहा। देश भर के लोगों ने पारस अस्पताल को बंद करने की मांग की। पंचायत चुनाव को लेकर तेजस्वी यादव की इस मांग से गरमाई सियासत। Bihar में कोरोना संक्रमण को देखते हुए पंचायत चुनाव को अभी राज्य निर्वाचन आयोग ने टाल दिया है। इधर राज्य में करीब ढाई लाख पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल 15 जून को समाप्त हो रहा है। वहीं इस बीच नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने ट्वीट के माध्यम से सरकार से पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल कोरोना काल तक बढ़ाने की मांग की है, जिससे कि पंचायत स्तर पर कोरोना प्रबंधन के साथ साथ विकास के बेहतर तरीके से काम हो सके। वहीं एक दूसरे ट्वीट में उन्होंने पंचायत प्रतिनिधियों के बजाय अधिकारियों को जिम्मेवारी सौंपे जाने के प्रस्ताव का विरोध किया है। तेजस्वी ने कहा कि पंचायत लोकतंत्र की बुनियादी इकाई है। अगर चुने गए पंचायत प्रतिनिधियों की जगह प्रशासनिक अधिकारी पंचायतों का जिम्मा संभालेंगे तो यह भ्रष्टाचार और तानाशाही को बढ़ाने के अलावा और कुछ नहीं होगा। अब गांव स्तर पर भी सरकारी अफसर फाइल देखने लगेंगे तो गरीब की सुनवाई नहीं होगी। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र के लिए चुने हुए लोग जरूरी हैं। ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव ने पत्र लिखकर तेजस्वी को दिया सरकारी कार्यों का ब्यौरा। कोरोना महामारी के बीच भी Bihar की सियासत थम नहीं रही है। इसी के तहत अब तेजस्वी यादव द्वारा 5 मई को नीतीश कुमार को लिखे गए पत्र का जवाब अब Bihar सरकार के ऊर्जा व योजना विकास विभाग के मंत्री विजेंद्र यादव ने उन्हीं के अंदाज में दिया है। मंत्री ने पत्र के में तेजस्वी के सवालों का जवाब देते हुए बताया कि कोरोना महामारी में लोगों को सुविधाएं व उपकरण उपलब्ध कराना सरकार की पहली प्राथमिकता है और इन सभी की पूर्ति के लिए कोरोना उन्मूलन कोष का गठन सरकार ने किया है। वहीं कोरोना के पहले चरण में सीएम क्षेत्र विकास योजना के मद से एक सौ इक्यासी दशमलव चार एक नौ चार करोड़ रुपए की राशि कोष में भेजी गई थी, जिसमें से एक सौ उनासी दशमलव नौ छह तीन करोड़ रुपए विभिन्न सुविधाओं देने में खर्च किए गए। वहीं विधानमंडल के सदस्य कोरोना रोकथाम में एक करोड़ रुपए तक खर्च कर सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने कोरोना से लड़ने में तेजस्वी यादव से सरकार का सहयोग कर। तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार के पिता का हुआ निधन। भारत के तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार के ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। उनके पिता का बीते दिन गुरुवार को निधन हो गया। बताया गया है कि वो लंबे समय से बीमार चल रहे थे। उन्होंने अपने आवास पर ही अंतिम सांसें ली। भुवनेश्वर कुमार के पिता किरणपाल सिंह लंबे समय से लीवर संबंधी समस्याओं से ग्रसित थे। उनका नोएडा के एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा था, लेकिन पिछले कई दिनों से वो अपने परिवार के बाकी सदस्यों के साथ घर पर ही रह रहे थे। हालांकि भुवनेश्वर कुमार भी इस समय घर पर ही हैं और वो परिवार के बाकी सदस्यों के साथ अपने पिता की देखभाल कर रहे थे। देश भर में 24 घंटे में फिर आई ताजा मामलों में कमी। देश भर में कल के बाद आज फिर से 3 लाख से कम मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं मौत का आंकड़ा भी बढ़ गया है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में कोरोना के दो लाख उनसठ हजार पाँच सौ इक्यानवे नए मामलों की पुष्टि हुई है। वहीं इस दौरान कुल 4,209 मरीजों की जांच ली गई है। वहीं कुल तीन लाख संतावन हजार दो सौ पंचानवे लोग संक्रमण से ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद कुल एक्टिव केस देश भर में तीस लाख सत्ताईस हजार नौ सौ पच्चीस हो गई है। वहीं अगर बात हम अपने राज्य Bihar की करें तो Bihar में बीते दिन के बीते 24 घंटे में कुल पाँच हजार आठ सौ इकहत्तर नए कोरोना केस आए हैं। वहीं इस दौरान नौ हजार नौ सौ सतहत्तर लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद Bihar में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या चौवन हजार चार सौ छह हो चुकी है। वहीं अच्छी खबर यह है कि Bihar में मामले कम आ रहे हैं और रिकवरी रेट बढ़े हैं, जो कि बढ़कर इक्यानवे दशमलव तीन दो फीसदी हो चुके हैं।
तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि Bihar में black fungus के आ रहे मामले को देखते हुए सरकार द्वारा इसे महामारी घोषित कर दिया जाना चाहिए या नहीं। आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और Bihar से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।